नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम DataInterpretation के बारे में बात करने वाले हैं। हमने आपको बताया था कि हम डेली एक DataInterpretation के क्वेश्चंस आपके सामने लेकर आएंगे। ओके, तो आज के जो DataInterpretation के क्वेश्चंस है वो आपके 1 December 2021 में पूछे गए क्वेश्चन है सेकंड Shift के अंदर। ओके, और ये I think English वाले बच्चों के पेपर के अंदर डीआई आया हुआ है। ओके, तो चलिए वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है। एंड इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। ओके, चलिए, और ये है हमारे यूट्यूब चैनल की इंफॉर्मेशन, मतलब कि ये हमारे पेपर वन की चैनल है। ओके, आप सभी को पता है पेपर वन आप जहाँ पर से पढ़ रहे हो। ओके, तो Aarti prajapati हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है पेपर वन की। और पेपर टू साइकोलॉजी वाले जो बच्चे हैं उनके लिए अलग से चैनल है हमारी Study of Psychology। तो जिन बच्चों ने इस चैनल को, मतलब कि साइकोलॉजी वाले बच्चे हैं और उन, उन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। ओके, चलिए, और अब की बार नेट जेआरएफ पार, जिन बच्चों का इस बार नेट हुआ है जेआरएफ नहीं हुआ तो उनके लिए एक नई लाइन है, अब की बार जेआरएफ पार। चलिए अब आते हैं टेबल की ओर। ओके, हमने बेसिक जो जितने भी डीआई के था मैंने करवा दिया, pie chart, bar chart, line chart, table chart. Okay, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको डीपली बेसिक से जीरो लेवल से समझाई हुई है। ओके, चार क्लास ली थी, चार क्लास के अंदर बेसिक आपको मतलब कि समझाया हुआ है। ओके, तो जिन बच्चों ने वो क्लास नहीं लगाई वो बच्चे उस क्लास को लगा लेना। ओके, और अब हमारी डेली टेबल चार्ट, मतलब कि जो भी आपकी इस बार 2021 में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं डीआई के, ओके, वो सारे हम डेली एक डीआई आपको करवाएंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस डेली बनी रहे। ओके, सबसे पहले मैं ऑलवेज कहती हूँ कि आपको सबसे पहले क्या करना है, इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है, उसके बाद टेबल को समझना है और उसके बाद आपको क्वेश्चन की ओर चलना है। ओके, तो यहाँ पर समझते हैं, पहले इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेते हैं कि दी गई सारणी को सावधानी पूर्वक पढ़िए, इसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नीचे दी गई सारणी में पांच विभिन्न वर्षों में विभिन्न पाठ्यक्रम, ओके, पांच ईयर, फाइव ईयर दिए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट ईयर दिए हुए हैं। ओके, उनके अंदर विभिन्न पाठ्यक्रम, मतलब कि जो भी आ, उसके क्या बोलते हैं कोर्सेज है। ओके, तो कोर्सेज की इंफॉर्मेशन दी गई। ओके, नामांकित विद्यार्थियों की संख्या दी गई है। ओके, और विद्यार्थियों को छात्र तथा छात्रों की श्रेणी में विभाजित किया, किया गया है, मतलब कि मेल और फीमेल में उनको क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। ओके, कैटेगराइज किया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख पाते हो कि यहाँ पर ईयर लिखा हुआ है। ओके, दो दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, है ना। और ये बीएससी, बीए, बीकॉम ये कोर्सेज है और ये मेल है, फीमेल है। ओके, और ये इनके मतलब की संख्या दी गई। ओके, क्लियर। तो ये टेबल भी हमने समझ लिया। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। चले, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है आपको कि वर्ष 2018-20 के दौरान, ओके, 18 से लेकर 20 की बात हो रही, दौरान कॉलेज में छात्रों की कुल संख्या बताइए। अब छात्रों की मतलब कि यहाँ पर किसके, आपको देखो कभी-कभी हिंदी में हमें छात्र मतलब हम स्टूडेंट के कंटेक्स्ट में देख लेते हैं ना, लेकिन यहाँ पर मेल छात्र की बात की जा रही है। ओके, यहाँ पर छात्र का मतलब है मेल की बात हो रही, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इंग्लिश वर्जन को अवश्य देख लिया करिए। ओके, तो मेल की बात हो रही है, वो भी कौन से 2018 से लेकर 2020 के अंदर जो भी कॉलेज के अंदर टोटल मतलब कॉलेज ये सारी तीनों के तीनों कोर्स एक ही कॉलेज के हो गए हैं ना, तो यहाँ पर कॉलेज में छात्रों की कुल संख्या बतानी है आपको, टोटल संख्या बतानी। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले 2018 के मेल को देखो, 2018 यहाँ पर लिख देती हूँ मेल। ओके, तो 2018 के मेल कितने हैं, तो देखिए यहाँ पर ये रेड रंग, रेड कलर में ही आपको दिख रहा है। ओके, सॉरी यहाँ पर 2018, ओके 2018 वाली यहाँ पर है, तो तीन सौ three nine five plus five three five plus two plus two one two. Okay, अब इनकी मतलब टोटल लगा लो। ओके, वैसे करोगे तो अभी चलेगा, और आप लोग ये भी कर सकते हैं इन सारे के मतलब टोटल लगा लोगे तो अभी चलेगा। ओके, तो हम यहाँ पर यहाँ पर से ही कर लेते, टेबल के अंदर ही कर लेते। ओके, सारी कैलकुलेशन जो है वो हम यहाँ पर ही कर लेते हैं। ओके, इन तीनों की यहाँ से ऐसे कर लेते, चले ऐसे। ओके, और फिर जाके सबको मिला लेते हैं। ओके, वैसे भी करोगे तो भी चलेगा। देखो पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पर एक आ गए, दो एक दस, दस एक ग्यारह, यहाँ पर वन, चार चार आठ, आठ चार बारह। ओके, अब यहाँ पर देखिए पाँच आठ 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 सोलह, ओके आठ आठ सोलह, सॉरी यहाँ पर छः। मेरे साथ साथ आपको भी कैलकुलेशन करनी है ताकि आपकी भी प्रैक्टिस बनी रहे। ओके, ऐसे ही बैठे नहीं रहना है, अगर बैठे रहोगे तो फिर हो गया काम आपका तमाम, है ना। तो आठ आठ कितने होंगे, सोलह होंगे, यहाँ पर आ गए एक, तीन तीन छः, छः चार दस, दस एक ग्यारह। ओके, यहाँ पर आ गए वन, पंद्रह एक सोलह। ओके, यहाँ पर पाँच दो सात, सात एक आठ। ओके, और यहाँ पर चार आ गए और यहाँ पर छः आ गए। अब देखो इनको टोटल कर लो, इनका टोटल कर लोगे तो आपका आंसर बन जाएगा। ओके, तो पाँच छः ग्यारह, ग्यारह आठ कितने होंगे, ग्यारह आठ उन्नीस हो गए। अब आ गया यहाँ पर वन। ओके, एक दो तीन, तीन चार सात। ओके, यहाँ से ही आपका आंसर मिल जा रहा है, देखो सेवेंटी नाइन से, है ना, तो यही वाला आंसर करेक्ट है। वैसे भी फिर हम लेकिन फिर भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। ओके, दो छः दो आठ, आठ आठ छः कितने होंगे, चौदह, चौदह का यहाँ पर चार और यहाँ पर वन, वन टू और ये three. Okay, three four seven nine. Okay, तो A is the correct answer. Okay, इस तरीके से आप आंसर कर पाते। ओके, चलिए चलो क्वेश्चन नंबर टू लगाओ। ओके, यहाँ पर मैंने आंसर आंसर भी मेंशन कर दिए ताकि आपको पीडीएफ दूँ तो आपको दिक्कत ही ना आए, आंसर के साथ ही आपको पीडीएफ मिल जाए। ओके, चलिए question number two, question number two कह रहा है कि वर्ष 2016 से लेकर 2020 के दौरान बीए, ओके, बीए तथा बीकॉम, बीकॉम ओके की छात्राओं की संख्या का अनुपात बताइए। अब देखो छात्राओं की बात हो रही है, फीमेल की बात हो रही है। ओके, छात्रा छात्रा बताया है तो फीमेल की बात हो रही है और उनका रेशियो बताना है। ओके, अब देखो रेशियो कैसे निकालना है, यहाँ पर बीए और बीकॉम की जो भी छात्रा है, ओके, तो यहाँ पर देखो 16 से लेकर 20 तक की बात की जा रही है, ओके, सभी में। तो यहाँ पर छात्राएं बी और बीकॉम कहाँ पर है, तो बीए की छात्राएं यहाँ पर है, बीकॉम की छात्राएं यहाँ पर है। ओके, अब उनकी संख्या का अनुपात निकालना है तो हम क्या कर लेंगे, यहाँ से पहले टोटल लगा लेंगे और उसके बाद अनुपात निकाल लेंगे, है ना, बिल्कुल ईजी है। तो यहीं से टेबल से ही कैलकुलेशन कर लेते हैं, पाँच सात बारह, बारह सात हो जाएंगे उन्नीस, उन्नीस आठ हो जाएंगे आपके सत्रह, यहाँ पर आ गए वन, वन एक दो, दो दो चार, चार तीन सात, सात तीन दस, दस की शून्य, यहाँ पर आ गए वन, ओके, चार एक पाँच, पाँच चार नौ, नौ चार आपके, अच्छा पाँच चौक बीस, बीस और इक्कीस, ओके इक्कीस हो, यहाँ पर कितने आए, जस्ट वेट, ओके, पाँच सात बारह, बारह सात उन्नीस, उन्नीस आठ हो गए आपके, उन्नीस आठ हो जाएंगे सत्ताईस, ओके, तो यहाँ पर दो आएंगे, ओके, दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, ओके, तो यहाँ पर एक आएगा, ओके, और उसके बाद यहाँ पर वन है, ओके, पाँच चौक बीस और इक्कीस, तो यहाँ पर इक्कीस सत्तर आया, ओके, आंसर क्या है, इक्कीस सत्तर आया, इसको ठीक कर लेती हूँ, ओके, चलिए ये है आपका इक्कीस सत्तर, ओके। अब फीमेल यहाँ पर बीकॉम की फीमेल को देख लेते हैं, तो देखो पाँच सात बारह, बारह एक तेरह, तेरह सात बीस, ओके, यहाँ पर आ गए दो। अब देखो आठ तीन चौबीस, चौबीस अट्ठारह, चौबीस आठ कितना हो गया, चौबीस आठ हो जाएंगे आपके बत्तीस, बत्तीस दस बैतालीस, बयालीस, बयालीस तो कितने होंगे चवालीस, ओके, तो यही से आपका आंसर आ गया इक्कीस सत्तर। और रेशियो पूछा है तो ऐसे रेशियो लगा लो और कुछ करना नहीं था, रेशियो चार सौ चालीस, ओके, ये है आपका आंसर, ओके। तो देखो कहाँ पर है इक्कीस सत्ताईस चार सौ चालीस, है ना। अब रेशियो को हम ऐसे भी रेशियो लिखते हैं और मैंने आपको ऑलवेज बताया है ना, ए ए रेशियो बी लिखो या फिर ए डिवाइडेड बाय बी लिखो, दोनों सेम बात है ना। तो यहाँ पर भी यही है इक्कीस सत्तर डिवाइडेड बाय चार सौ चालीस, ओके, ये आपका करेक्ट आंसर है, तो D is the correct answer, okay. चलिए डी आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि वर्ष 2016 से 17 के बीच छात्रों की संख्या में वृद्धि के प्रतिशत तथा छात्राओं की संख्या में वृद्धि के प्रतिशत का अनुपात बताइए। देखो कितना मतलब कि बच्चे तो कंफ्यूज ही हो जाएंगे कि कहना क्या चाहते हैं ना, एग्जाम के टाइम पे तो उनको कंफ्यूजन ही होगी। अब देखो यहाँ पर बताया क्या जा रहा है, 2016 की बात हो रही है, 17 की बात हो रही है। अब छात्रों की संख्या का क्या है, वृद्धि के प्रतिशत बताया गया है, ओके, मतलब कि जो मेल स्टूडेंट्स है, ओके, उनकी परसेंटेज जो इंक्रीज हो रहा है उसकी बात हो रही है। और यहाँ पर दूसरी ओर कौन सी बात हो रही है, छात्राओं की, मतलब कि यहाँ पर फीमेल स्टूडेंट की बात हो रही है, तो फीमेल स्टूडेंट की परसेंटेज इंक्रीज जो हुई है उनके बारे में बात हो। और इन दोनों का क्या करना है, रेशियो निकालना है। समझ आया? तो पहले क्या करना पड़ेगा आपको, 2016 के जितने भी मेल हैं, ओके, और 2017 के जितने भी मेल हैं उनका क्या करना पड़ेगा, पर प्रतिशत निकालना पड़ेगा, परसेंटेज निकालना पड़ेगा। ओके, वृद्धि की बात हो रही है तो हमने आपको फार्मूला बताया हुआ था, है ना, जो चार क्लास ली है उसके अंदर मैंने फार्मूला बताया कि वृद्धि या फिर कमी ज़्यादा ऐसा कुछ भी हो तो हमें क्या करना है, पहले माइनस करना है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करना है। और वृद्धि की बात आती है तो छोटी वाली संख्या को नीचे की ओर रखना है और इंटू हंड्रेड कर देना है। समझ आई बात, है ना। अगर आपको कमी की बात की जा रही है तो आपको क्या करना है, बड़ी में से छोटी संख्या को माइनस करना है, ओके। और उसके बाद अगर कमी की बात हो रही है तो बड़ी संख्या को नीचे रखना है और इंटू हंड्रेड करना है। ये वाली बात हमने आपको बताई है ना। चलिए, तो यहाँ पर भी हमें यही काम करना है, ओके। चलो देखो, प्रैक्टिस करते रहोगे ना डेली तो फिर आपको मतलब कि कोई दिक्कतें नहीं आएगी। चलिए यहाँ पर समझते हैं, अब पहले कैलकुलेशन करते हैं इन तीनों का, ओके। तो पहले 2016 की बात होती है, यहाँ पर मेल की बात हो रही है, ओके। 2016 की कैलकुलेशन कर लेते हैं, 380, 520, 200। चलो अब देखो 0 0, यहाँ पर 1, 5 3 8, 8 2 10, 10 1 11, ओके। अब 2017 की निकाल लो, 2017 के निकालते हैं तो 390, 525 और 210, ओके। अब देखो पाँच दस दो बारह, वहाँ पर यहाँ पर एक, पाँच तीन आठ, आठ दस ग्यारह, ओके, ग्यारह सौ पच्चीस। अब क्या करना है, मेल की आपको टोटल संख्या मिल गई 2016-17 की। अब प्रतिशत में निकालना है, वृद्धि की बात हो रही है तो हमने क्या बताया, पहले बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे तो बड़ी संख्या ये वाली है, छोटी संख्या ये वाली है, तो 1125 में से 1100 को माइनस करना है, डिवाइडेड बाई क्या करोगे, डिवाइडेड बाई वृद्धि हो रही है तो छोटी संख्या को नीचे रखेंगे तो 1100 को क्या करेंगे, नीचे की ओर रखेंगे into hundred, okay. Into hundred क्यों कहा, क्योंकि हमें प्रतिशत में मांगा है, ओके, तो प्रतिशत में लाना है इसलिए। अब देखिए यहाँ पर कितने होते हैं, 1125 में से 1100 जाएंगे तो 25 रहेंगे, डिवाइडेड बाई 1100 इंटू हंड्रेड, ओके। अब ये ज़ीरो ये ज़ीरो यहाँ से कट गए, अब आपके पास कितना रहा, पच्चीस बटे ग्यारह। अब पच्चीस बटे ग्यारह करो तो पच्चीस बटे ग्यारह करो, ग्यारह दूनी बाईस, ओके, यहाँ पर तीन बचे, पॉइंट लगा लो, आगे कुछ नहीं, ज़ीरो को लगाकर नीचे उतारो, ग्यारह दूनी बाईस, ओके, बस यहाँ तक हमें पहले करना है, तो दो पॉइंट दो आपका यहाँ पर आंसर बना है, ओके, क्लियर। अब आते हैं फीमेल की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर लिखते हैं फीमेल को, फीमेल का टोटल लगा लेते हैं तो देखो फीमेल का 220, यहाँ पर 2016 का कर देते हैं 220, उसके बाद है आपका चार सौ पाँच और उसके बाद है अस्सी। ओके, यहाँ पर पाँच आए, यहाँ पर दस की शून्य, यहाँ पर चार, चार दो छः छः एक सात, सात सौ पाँच आए आपके दो हज़ार सोलह के। अब दो हज़ार सत्रह के निकाल लेते हैं। ओके, दो हज़ार सत्रह के निकालो तो दो सौ तीस, चार सौ सत्तर और पचासी। चलो सात पाँच बारह, यहाँ पर एक, तीन एक चार एक पाँच, आठ पाँच तेरह, यहाँ पर एक, चार तीन सात। ओके, सात सौ बत्तीस आए। अब क्या करना है, परसेंटेज निकालना है, है ना फीमेल के। तो अब फीमेल के परसेंटेज कैसे निकालोगे भाई, तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को ये हम मेल के निकालो कि यहाँ पर मेल लिख देती हूँ। अब फीमेल के निकालते हैं। ओके, फीमेल के क्या करेंगे, सात सौ बत्तीस, सात सौ बत्तीस माइनस सात सौ पाँच करेंगे, डिवाइडेड बाई, देखो वृद्धि की बात हो रही, इंक्रीज की बात हो रही, तो छोटी संख्या को नीचे रखेंगे, तो सात सौ पाँच छोटी है सात सौ बत्तीस से, ओके इंटू हंड्रेड। अब देखो अब क्या करना है, इनमें से माइनस करो तो कितने रहेंगे, आ, पाँच जाएगा तो कितने, सत्ताईस। ओके, ट्वेंटी सेवन डिवाइडेड बाई आपके कितने रहेंगे, सात सौ पाँच इंटू हंड्रेड। ओके, अब देखो यहाँ पर क्या करना है, अगर डायरेक्टली करना आता है तो ठीक है, अगर नहीं आता है तो फिर आप पहले काट लो, उसके बाद भाग कर लेना। ओके, तो यहाँ पर देखो पाँच करना पाँच हो जाएंगे, यहाँ पर दो और यहाँ पर भी पाँच चौक बीस और पाँच करना पाँच। ओके, इस तरीके से तो यहाँ पर बीस पंचे सौ हो गए। ओके, अब देखो नौ तीन कितने होंगे, सत्ताईस होंगे, और यहाँ पर देखो तो तीन से भाग करो तो चार तीन बारह हो जाएंगे और दो एक रहेंगे सात तीन इक्कीस। ओके, तो सैंतालीस यहाँ पर है। अब आपके पास शॉर्ट वैल्यू आ गई नौ दूनी अट्ठारह, एक सौ अस्सी बटे कितना करना है, फोर्टी सेवन करना है। अब कहाँ पर करेंगे एक सौ अस्सी बटे फोर्टी, तो थोड़े से यहाँ पर जगह ले लेते हैं। ओके, एक सौ अस्सी बटे फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन से अगर आप उसको अगर नियरेस्ट वैल्यू को मानो जीरो वाली तो फिफ्टी आती है, है ना। तो फिफ्टी को अगर हम करते हैं तो आ, कितने होते हैं, पाँच तीन पंद्रह होते हैं, डेढ़ सौ होते हैं। तो फोर्टी सेवन को अगर करेंगे तो क्या होगा, थ्री से मल्टीप्लाई होगा, फोर्टी सेवन इंटू थ्री करिए सात तीन इक्कीस, यहाँ पर दो चार तीन बारह, बारह दो चौदह, एक सौ इकतालीस आ गए। ओके, अब उसके आगे अगर फोर्टी सेवन इंटू फोर करते हैं तो देखो सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पर दो चार चार सोलह दो, सोलह दो कितना अट्ठारह। ओके, तो एक सौ अट्ठासी हो जाते हैं, तो हमें तो एक सौ अस्सी के कम या तो एक सौ अस्सी चाहिए, है ना। तो ये वाला ही आपका काम करेगा थ्री वाला। ओके, तो थ्री से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर आपको मिला एक सौ इकतालीस। अब कितने बचे बताओ, उनचालीस बचे, है ना। अब देखो आगे भाग नहीं चल रहे हैं, जीरो लगा लो, पॉइंट लगा लो, नीचे जीरो को उतार लो। अब देखो पाँच छः छः पंचे कितने होते हैं, यहाँ पर हमने पचास को आ, मतलब कि नियरेस्ट वैल्यू मानी है तो छः पंचे तीस होते हैं, है ना, सात पंचे पैंतीस होते हैं, आठ पंचे चालीस होते हैं, है ना। अब देखो आठ पंचे चालीस होते हैं तो हम सैंतालीस को या तो सात से मल्टीप्लाई करो या तो आठ से करो। पहले आठ से करके देखते हैं, अगर आता है तो ठीक है, अगर ज़्यादा आ जाता है तो सात से कर देंगे। ओके, आठ से कितने होंगे, छप्पन होंगे, यहाँ पर पाँच लगा लो, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस पाँच कितने होंगे, बत्तीस पाँच हो जाएगी सैंतीस, तो बिल्कुल आ रहा है। ओके, तीन सौ नब्बे है तो तीन सौ यहाँ पर छिहत्तर है। ओके ओके, अब आपके पास कितनी वैल्यू आई, आठ आया। ओके, यहाँ पर आ गए तीन सौ छिहत्तर, दस में से छः जाएंगे तो चार आएंगे। ये कैलकुलेशन आगे करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिन बच्चों को नहीं आता है उनको दिखा रहे हो। ओके, आठ में से सात जाएगा तो एक, तीन में से तीन जाएगा जीरो। ओके, बस हमें एक पॉइंट तक ही जाना है, तीन पॉइंट आठ। क्या आया आपका आंसर यहाँ पर, थ्री पॉइंट आठ। अब देखो आपको क्या पूछा था, रेशियो पूछा है। रेशियो हमारा क्या है, यहाँ पर क्या बनेगा, male, okay male ratio female, यही करेंगे, है ना। तो मेल का कितना आया है आपका दो पॉइंट दो और फीमेल का कितना आया तीन पॉइंट आठ। तो यहाँ पर हम आंसर अगर हमें लिखना है, यहाँ पर मैं अलग पेन ले लेती हूँ, ओके, ताकि आपको पता चल जाए कि क्या आंसर है। चलिए, अगर मुझे लिखना है तो यहाँ पर क्या लिखूंगी, मेल रेशियो फीमेल। तो मेल के कितने आए, दो पॉइंट, सॉरी यहाँ पर दो पॉइंट आए। ओके ओके, यहाँ पर क्या आया, दो पॉइंट दो रेशियो थ्री पॉइंट एट। तो इसको अगर मुझे लिखना है तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ, दो पॉइंट दो डिवाइडेड बाई थ्री पॉइंट एट, बिल्कुल लिख सकती हूँ। तो यहाँ पर आंसर कौन सा आएगा, D is the correct answer. Okay, देखो दो पॉइंट दो divided by three point eight. Okay clear. तो देखिए यहाँ पर answer is the D. Okay clear. चलो जी आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है आपका, पढ़िए क्वेश्चन को पढ़िए। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि वर्ष 2016 से बीच के दौरान, ओके 16 से बीच के बीस के दौरान बीए पाठ्यक्रम की बीए पाठ्यक्रम के लिए छात्रों तथा छात्राओं की संख्या के अंतर का औसत बताइए। देखो अब यहाँ पर भी बच्चों को कंफ्यूजन होगी, ओके, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, ओके इजी है बहुत ही। देखो 16 से 20 के दौरान बीए की बात हो रही है, बीए कहाँ है, यहाँ है, ओके। अब इनमें भी क्या बताया गया है, छात्रा और छात्राओं, मतलब कि मेल और फीमेल दोनों की बात हो रही है। यहाँ पर इंग्लिश वर्जन देखोगे तो पता चल जाएगा, मेल और फीमेल स्टूडेंट्स दोनों की संख्या के अंतर को, तो पहले डिफरेंस निकालना पड़ेगा उनकी संख्या का और उसके बाद एवरेज निकालना है। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप चलेगी। जिस तरीके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन ये जो पूछे गए हैं ना, तो उसको आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है कि क्या क्या पूछा गया है, पहले उसको पहचानना सीखो कि इतनी चीज़ें पूछी गई हैं तो सबसे पहले कौन सी चीज़ पूछी गई है, उसके बाद कौन सी पूछी गई, ये आपको समझ में आनी चाहिए। ओके, यहाँ पर सबसे पहले अंतर पूछा गया है, मतलब डिफरेंस पूछा गया है और उसके बाद एवरेज पूछा गया है। ओके, तो यहाँ पर चलिए देखते हैं, पहले डिफरेंस निकालना है तो हम क्या करना पड़ेगा, टोटल संख्या करनी पड़ेगी। तो ये मेल है और ये फीमेल है, इनके पहले टोटल लगा लेते हैं। ओके, तो पाँच पाँच दस दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह तीन कितने होंगे, इक्कीस होंगे। यहाँ पर आ गए दो, दो दो चार, दो छः, छः तीन नौ, नौ तीन बारह, बारह चार सोलह, यहाँ पर आ गए एक। ओके, पाँच चौक बीस, सॉरी पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस एक छब्बीस, छब्बीस इकसठ ये आ गए आपका। ओके, अब आते हैं फीमेल की बारी आती है तो पाँच सात बारह, बारह सात हो जाएगी उन्नीस, उन्नीस आठ हो जाएगी सत्ताईस, यहाँ पर आ गए दो, दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह। ओके, यहाँ पर आ गए एक, यहाँ पर चार एक पाँच, यहाँ पर पाँच चौक बीस, बीस और एक इक्कीस। ओके, इक्कीस सत्तर आया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, पहले क्या पूछा गया है, पहले आपको डिफरेंस पूछा गया है तो निकाल लीजिए, मेल माइनस फीमेल कर दो। ओके, मेल के कितने हैं, छब्बीस इकसठ है, माइनस इक्कीस सत्तर करते हैं फीमेल। ओके, अब देखो यहाँ पर ग्यारह है, ग्यारह में देखो एक में से सात नहीं जाता है, इसलिए हम यहाँ पर मतलब कि क्या लेते हैं, दशक लेते हैं। ओके, तो ग्यारह में से सात जाएंगे तो कितने, चार रहेंगे, यहाँ पर पाँच रहेंगे, पाँच में से एक जाएंगे तो आपके हो जाएंगे चार। ओके, अब आगे छः में से एक जाएगा तो पाँच रहेगा, दो में से दो जाएगा तो जीरो रहेगा। तो डिफरेंस हमें ये तो मिल गया, ये हमने क्या निकाला, डिफरेंस निकाला। ओके, तो ये वाला हमने कंप्लीट किया। अब एवरेज की बात हो रही, एवरेज कैसे निकालोगे, एवरेज, चलो एवरेज कैसे निकालोगे, तो पाँच सौ चवालीस डिवाइडेड बाई क्या करोगे, एवरेज निकालनी है तो टोटल हमें ईयर्स कितने हैं, फाइव ईयर्स है। ओके, टोटल कितने ईयर्स है, फाइव ईयर्स है। ओके, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इनको पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच करना पाँच हो गए, आगे भाग नहीं चल रहा है, जीरो को लगा लो। ओके, आगे अब मतलब भाग नहीं चला मतलब चार अकेला रहेगा। ओके, इस तरीके से देखो पाँच सौ चौवालीस divided by five, five five एकम five. Okay, just wait. Okay okay चलिए, ओके, यहाँ पर आ गए पाँच एकम पाँच हो गए, यहाँ पर जीरो आ गए, ऊपर से चार उतारे। ओके, अब देखो चार को उतारा, लेकिन यहाँ पर बड़ी संख्या है और यहाँ पर छोटी संख्या है, इसीलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर जीरो रख, रख देते हैं। ओके, और उसके बाद ये वाली संख्या अभी है तो उसको नीचे उतारते हैं, तो पॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं, अगर हमारे पास संख्या है तो पॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो अब देखो आठ पंचे कितने होंगे, चालीस होंगे। अब चवालीस में से चालीस जाएंगे तो चार रहेंगे। ओके, अब आगे कुछ नहीं है तो पॉइंट लगा लो और फिर यहाँ पर जीरो लगाकर नीचे उतार लो, आठ पंचे हो जाए हो गए आपके चालीस। ओके, जीरो जीरो, तो यहाँ पर आंसर कितना आया आपका, एक सौ आठ पॉइंट आठ is the correct answer. Okay, कहाँ पर है, बीस द करेक्ट आंसर. क्लियर.
देखो लगता है क्वेश्चन को देखकर हमें लगता है कि बहुत ही मतलब कि हार्ड होगा, डिफिकल्ट होगा, ऐसा कुछ नहीं है। देखो सिंपल से कैलकुलेशन है। ओके, चलो तो ये वाला आपका है बीस करेक्ट आंसर। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि किस वर्ष कॉलेज में छात्रों की संख्या में वृद्धि का प्रतिशत न्यूनतम रहा है। अब देखो सभी कोर्सेज की बात हो रही है, ओके, टोटल कॉलेज की, पूरे कॉलेज की बात हो रही है, तो मतलब टोटल की बात हो रही है यहाँ पर। ओके, ये पूरी चीज़ों की बात हो रही है। अब किस वर्ष कॉलेज में छात्रों की संख्या में, छात्रों की जो संख्या है उनमें वृद्धि का प्रतिशत न्यूनतम रहा है। अब देखो वृद्धि कब पता चलेगी, अगले वर्ष पिछले वर्ष की आ, आ, मतलब कि अगर मुझे 2017 में देखना है कि वृद्धि हुई है कि कमी हुई, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पिछले वर्ष के साथ उसके कंपेयर करनी पड़ेगी, है ना। तो इस तरीके से हम निकालते हैं वृद्धि। चलिए तो अब निकाल लेते हैं, यहाँ पर पहले ऑप्शन देखेंगे किसके किसके पूछे गए, तो 2017 के पूछे गए, तो आ जाते हैं 2017 की ओर। अब देखो 2017 की जब बात आती है तो उसको पिछले साल के, के साथ हमें क्या करना पड़ेगा, कंपेयर करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो कंपेयर करने के लिए अब देखो छात्रों की संख्या की बात हो रही है तो मेल की बात हो रही है। ओके, यहाँ पर टोटल स्टूडेंट की बात नहीं हो रही। ओके, यहाँ पर मेल की बात हो रही है। तो यहाँ पर देखो 2016 में मेल कहाँ पर है, यहाँ पर है, है ना। तो यहाँ पर टोटल हम यहाँ पर इसका लगा लेते हैं। ओके, सभी के जो भी टोटल है मेल के सभी ईयर में वो हम यहाँ पर ही लगा लेते हैं ताकि हमारी जगह जो है ना वो बच जाए। ओके, तो ताकि मतलब कि आगे के कैलकुलेशन के लिए हमें थोड़ी सी भीड़ ना रहे। ओके, चलो टोटल लगाओ सब लोग। चलिए पहले 2016 का लगाते ओके, तो यहाँ पर पहले ज़ीरो आएंगे, फिर आएंगे आठ दो दस, दस के यहाँ पर ज़ीरो। वैसे कैलकुलेशन हमने आगे भी की हुई है, है ना, तो अगर नहीं करते तो अभी चलेगा, आगे आप देख सकते हैं। ओके, तीन एक चार, चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह। ओके, ये ग्यारह सौ आ गए। अब यहाँ पर देखो पाँच आ गए आपके पास, और उसके बाद नौ दो ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह का दो, यहाँ पर आ गए एक, तीन एक चार, चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह। ओके, ग्यारह सौ पच्चीस। अब यहाँ पर देखो पाँच पाँच दस, दस दो बारह, बारह के यहाँ पर दो, यहाँ पर एक, नौ एक दस, दस तीन तेरह, तेरह एक चौदह। ओके, यहाँ पर आ गए वन, तीन एक चार, चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह। ओके, उसके बाद देखते हैं पाँच आठ कितने होंगे, तेरह, तेरह पाँच हो जाएंगे आपके अट्ठारह। ओके, यहाँ पर एक आ गए, एक तीन चार, चार एक पाँच, उसके बाद है चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह। ओके क्लियर। चलो उसके आगे देखते हैं, पाँच आठ तेरह, तेरह एक कितने होंगे, चौदह। ओके, उसके बाद देखो पाँच चार एक पाँच, पाँच दो हो जाएंगे सात। ओके, और चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह। ओके, ग्यारह सौ चौहत्तर। क्लियर। इस तरीके से हमने सारी कैलकुलेशन कर दी भाई। इस तरीके से आती है ना कैलकुलेशन में, कहीं गड़बड़ी तो नहीं है ना, बता दो भाई।
चलो क्लियर, ओके। अब आते हैं 2017 की बात कर रहे हैं, तो 2017 में क्या करेंगे, पिछले वर्ष के साथ कंपेयर करेंगे। तो 1125 में से 1100 जाएंगे, तो यहाँ पर हमने आगे भी कैलकुलेशन की हुई है ना, तो यहाँ पर 1125 देखो प्रतिशत वृद्धि में पूछा गया है तो माइनस करना है, 1100 को माइनस करो, ओके। और यहाँ पर नीचे कौन सा मान रहेगा, छोटे वाला, ओके। वृद्धि की बात हो रही है तो छोटा वाला मान नीचे रहेगा, इंटू हंड्रेड, ओके। जीरो जीरो वैसे भी यहाँ से कट गए, और यहाँ पर देखो 25 रह गए, ओके। पच्चीस बटे ग्यारह मतलब टू पॉइंट टू आया था हमारा आंसर, है ना। अब आगे चलते हैं, 2018 की बात करते हैं। 2018 में देखो, 2018 में क्या करेंगे, इसके साथ कंपेयर करेंगे पिछले साल के साथ, ओके। तो 1142 माइनस 1125 आ गए आपके, डिवाइडेड बाई कितने होंगे, छोटी संख्या कौन सी है, 1125 है, इंटू आपके 100 हो गए, ओके। अब देखो यहाँ से जितना कटता है उसको काट लेना है पहले, तो पाँच दूनी दस हो जाएंगे आपके, ओके। यहाँ पर दो लगते हैं, पाँच दूनी दस हो जाएंगे, पाँच दूनी दस हो जाएंगे, पाँच पाँच पच्चीस, दो सौ पच्चीस, और सॉरी यहाँ पर दो सौ पच्चीस, वेट, ओके दो सौ पच्चीस आ गए यहाँ पर, ओके। आ, और यहाँ पर बीस पंचे हो जाएंगे आपके हंड्रेड, ओके। अब देखो यहाँ पर भी अभी भी कटेगा, पाँच चौक बीस हो जाएंगे और पाँच चौक बीस और पाँच पाँच पच्चीस, ओके। तो यहाँ पर अब इनका मतलब कि माइनस करो तो ग्यारह सौ बयालीस में से ग्यारह सौ पच्चीस जाएंगे तो कितने रहेंगे, पाँच दस पंद्रह दो सत्रह, सत्तर इंटू चार डिवाइडेड बाई फोर्टी फाइव है ना, यहाँ पर चार है तो सात चौक अट्ठाईस हो जाएंगे, यहाँ पर दो चार दो चार दो छः और यहाँ पर पैंतालीस। तो अब इनको मतलब भाग करना पड़ेगा, तो यहाँ पर कर लेते हैं सिक्सटी एट बटे कितने होंगे फोर्टी फाइव, तो वन से भाग चलेगा, ओके। यहाँ पर फोर्टी फाइव आ गए, यहाँ पर तीन, यहाँ पर दो, ओके। अब आगे कुछ नहीं है, भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, जीरो को यहाँ पर रख के नीचे उतार लो। अब देखो फोर्टी फाइव आपके फिफ्टी के समथिंग है, तो पाँच चौक बीस होते हैं ना, तो पैंतालीस इंटू फोर करो, पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो चार चार सोलह, सोलह दो होंगे अट्ठारह, एक सौ अस्सी आते हैं ना। अभी भी भाग चलेगा तो पैंतालीस इंटू फाइव करो, ओके, यहाँ पर कर लेते हैं, पैंतालीस इंटू फाइव करो, पाँच पाँच पच्चीस, यहाँ पर दो पाँच चौक बीस, बीस दो बाईस, ओके, तो दो सौ पच्चीस हो गए। तो हाँ यहाँ से चलेगा, एक पैंतालीस पंचे कितने होंगे, दो सौ पच्चीस होंगे। तो अब आपके पास पाँच बचा, आंसर क्या है वन पॉइंट फाइव, ओके। तो यहाँ पर आ गया वन पॉइंट फाइव, ये आपका आंसर आया, यहाँ पर दो पॉइंट दो आया, ओके। अब आते हैं दो हज़ार उन्नीस, देखो दो हज़ार अट्ठारह का निकाल दिया, दो हज़ार उन्नीस का, उन्नीस का निकालते हैं। दो हज़ार उन्नीस का निकालो तो उसके आगे वो पिछले वाले की तुलना में आपको देखना पड़ेगा, तो ग्यारह सौ अट्ठावन माइनस ग्यारह सौ बयालीस डिवाइडेड बाई कितने, कम संख्या कौन सी है, ग्यारह सौ बयालीस है ना।
इंटू क्या करेंगे, हंड्रेड कर देंगे। अब देखो इसको निकालो तो कितने, आठ में से दो जाएंगे तो छः रहेंगे, पाँच में से चार जाएगा तो एक रहेगा, और यहाँ पर जीरो जीरो, सोलह बटे कितने होंगे, ग्यारह सौ बयालीस इंटू हंड्रेड। ओके, अब देखो यहाँ पर कैसे करोगे तो डायरेक्टली भी कर सकते हो, सोलह सौ, ओके ये सोलह इंटू हंड्रेड यानी कि सोलह सौ हो गए, डिवाइडेड बाई ग्यारह सौ बयालीस। ओके, तो वन से ही भाग चलेगा, दो से मल, मतलब कि मल्टीप्लाई करोगे तो बाईस सौ के ऊपर चला जाएगा, है ना। तो यहाँ पर एक से ही भाग चलेगा, ग्यारह सौ बयालीस। ओके, अब देखो दस में से दो जाएगा तो आठ रहेगा, यहाँ पर नौ में से चार जाएगा तो पाँच रहेगा, यहाँ पर आपके हो जाएंगे पाँच, पाँच में से एक जाएगा तो चार रहेगा। ओके, यहाँ पर जीरो। अब देखो भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट से नीचे जीरो पॉइंट उतार लो। अब देखो ग्यारह चार कितने होते हैं, चवालीस होते हैं, है ना। तो ग्यारह बयालीस इंटू चार से अगर करके देखो तो चार दूनी आठ, चार चार सोलह, यहाँ पर वन, चार एक पाँच और ये यहाँ पर चार। ओके, पैंतालीस अड़सठ आ गए। ओके, तो यहाँ पर वन पॉइंट फोर आपका यहाँ पर आ गए। ओके, तो कितने आ रहे हैं आपके यहाँ पर, पैंतालीस अड़सठ आ रहे हैं। ओके, दस में से आठ जाएगा तो दो रहेगा, सात में से छः जाएगा तो वन रहेगा और जीरो जीरो बारह। ओके, तो यहाँ पर आंसर कौन सा है, वन पॉइंट फोर आया। ओके, तो यहाँ पर वन पॉइंट फोर आपका दो हज़ार उन्नीस में आया। अब देखो दो हज़ार बीस की बात करते हैं, दो हज़ार बीस में देखो तो कितना है, ग्यारह सौ चौहत्तर है। ओके, तो यहाँ पर ग्यारह चौहत्तर माइनस ग्यारह अट्ठावन, अब डिवाइडेड बाई कौन सी संख्या आपको कम दिख रही है, ग्यारह सौ अट्ठावन है ना, इंटू हंड्रेड कर दो। अब देखो इसकी कैलकुलेशन करो कितना होता है, चौदह में से आठ जाएंगे तो कितने रहेंगे, छः रहेंगे, है ना। और यहाँ पर छः में से पाँच जाएगा तो एक रहेगा, बाकी में ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, बटे ग्यारह सौ अट्ठावन इंटू हंड्रेड, है ना। तो यहाँ पर भी ऐसे कर सकते हो, सोलह सौ बटे ग्यारह सौ अट्ठावन ऐसे कर लो। ओके चले, पहले मैं इन सारे को हटा लेती हूँ ताकि आपको कैलकुलेशन करने में मदद मिल जाए। ओके, ये सारे हटा लेती हूँ। ओके चलो, अब देखते हैं सोलह सौ बटे ग्यारह सौ अट्ठावन, तो एक से ही भाग चलेगा, ग्यारह सौ अट्ठावन। ओके, दस में से आठ जाएगी तो दो रहेंगे, नौ में से पाँच जाएंगे तो चार रहेंगे, पाँच में से एक जाएंगे तो चार रहेंगे। ओके, अब आगे भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, जीरो लगा के नीचे उतार लो। अब देखो ग्यारह चार चवालीस होते हैं ना, तब देखो ग्यारह अट्ठावन, ग्यारह फिफ्टी एट इंटू फोर से करके देखो पहले। ओके, तो आठ चौक बत्तीस, यहाँ पर तीन, पाँच चौक बीस, बीस बीस तीन आपके हो जाए, पाँच चौक ये कितने, हाँ आठ है, हाँ ओके, पाँच चौक बीस हो जाएंगे, बीस दो आपके हो जाएंगे बाईस, ओके यहाँ पर दो आ गए, यहाँ पर छः और यहाँ पर चार करना चार, सैंतालीस बाईस, तो ये तो ज़्यादा हो जा रहा है, तो ग्यारह अट्ठावन इंटू कितना करेंगे, थ्री करेंगे, आठ तीन चौबीस, यहाँ पर दो, पाँच तीन पंद्रह, दो आपके हो जाएंगे सत्रह, यहाँ पर आ जाएंगे वन, तीन एक चार और एक चार तीन, ओके तो चौंतीस चौहत्तर, ओके तो तीन वन पॉइंट तीन आपका यहाँ पर आया। ओके तो यहाँ पर जस्ट वेट, कैलकुलेशन करने में हमने गलती तो नहीं की ना, wait, okay just wait, okay आठ पाँच तेरह, तेरह एक चौदह, ओके ये तो सही है, दो हज़ार बीस में सेवन नाइन आ रहा है, आ, ये कितना है, पाँच सौ सैंतालीस है। Just wait, okay just wait, yes यहाँ पर आठ पाँच, अच्छा यहाँ पर तीन था, ओके जस्ट वेट, ओके यहाँ पर दो हज़ार बीस में थोड़ी सी गड़बड़ है, ओके मैं आठ समझ बैठे, ओके तो आठ नहीं था, यहाँ पर थ्री था, तो देखो पाँच तीन आठ, आठ एक नौ हो जाएंगे, ओके यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, ओके तो हम अगेन कर लेते हैं, कोई बात नहीं। चलो इसको थोड़ा सा चेंज करना है, यहाँ पर नाइन आएगा, ओके ये वाली थोड़ी कैलकुलेशन फिर से कर लेते हैं, ओके बाकी सारी सेम है, बाकी सारी कंप्लीट है, ओके जस्ट वेट, यस यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, ओके चलो डोंट वरी। ओके यहाँ पर देखो आ, इसको सारा हटा लेती हूँ, ओके ताकि अच्छे से कैलकुलेशन हो पाए। ओके चलो अब करते हैं। ओके यहाँ पर देखो पाँच तीन आठ, आठ एक नौ हो जाएंगे, ओके बस इतना डिफरेंस था। अब देखो एक चार एक पाँच, पाँच दो आपके हो जाएंगे सात, ओके अब चार पाँच नौ, नौ दो ग्यारह, ओके ग्यारह सौ ग्यारह सेवन नाइन, ओके तो दो हज़ार बीस की बात कर लेते हैं अब, ओके ग्यारह seven nine minus one one fifty eight, okay divided by one one fifty eight, okay into आपके हो जाएंगे हंड्रेड, क्लियर। चलो अब आ जाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो नौ में से आठ जाएगा तो एक रहेगा, सात में से पाँच जाएगा तो दो रहेगा, इक्कीस, और यहाँ पर ग्यारह सौ अट्ठावन इंटू हंड्रेड, ओके अब देखो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, भाग करना है, तो किस तरीके से करेंगे, इसको हटा लेते हैं।
ओके, एक काम करते हैं, पीछे ले लेते हैं। ओके, इक्कीस सौ यहाँ पर ले लेते हैं, इक्कीस सौ बटे ग्यारह सौ अट्ठावन। ओके क्लियर। अब देखो दो से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो बाईस सौ से ऊपर चला जाएगा, तो ये तो इक्कीस सौ है, है ना, तो वन से ही चलेगा। ग्यारह सौ अट्ठावन यहाँ पर आ गए, दस में से आठ जाएगा तो दो रहेगा, नौ में से पाँच जाएगा तो चार रहेगा। ओके, और यहाँ पर जीरो है तो दस में से एक जाएगा तो नौ रहेगा और एक में से एक जाएगा तो जीरो। नौ सौ बयालीस यहाँ पर आए। ओके, आगे भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, जीरो लगा के नीचे उतार लो। अब देखो ग्यारह सौ है। ओके, अगर मैं इसको नौ से अगर मल्टीप्लाई करती तो नाइन नाइन आएगी, ग्यारह नब्बे नाइन निन्यानवे होते हैं ना, तो यहाँ पर आठ से अट्ठासी हो जाते हैं ना, ग्यारह अट्ठावन इंटू आठ से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, आठ आठ चौंसठ होते हैं, यहाँ पर छः आठ पंचे चालीस, चालीस छः छेतालीस, यहाँ पर चार और आठ चार बारह, यहाँ पर वन, आठ एक नौ, ninety two sixty four. Okay, तो ये वाला आपका काम करेगा। ओके, तो वन पॉइंट एट आपका आंसर आएगा। नाइन टू सिक्स फोर यहाँ पर आ गए, इसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं, दस में से चार जाएगा तो छः रहेगा, तो वन आ गया ग्यारह, ग्यारह में से छः जाएगा तो पाँच, यहाँ पर तीन, तीन में से दो जाएगा तो एक। ओके, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आया, वन पॉइंट एट आया। ओके, तो दो हज़ार बीस में हमारा आंसर कितना आया, one point, one point eight था ना। Okay, yes, one point eight. Okay, one point eight. Okay, अब आपको क्या पूछा गया है, न्यूनतम रहा है, प्रतिशत न्यूनतम, न्यूनतम कहाँ पर रहा है। ओके, मतलब कि मिनिमम कहाँ पर, देखो देखो ये तो दो पॉइंट दो है, एक पॉइंट पाँच है, एक पॉइंट चार है और एक पॉइंट आठ है। ओके, तो ये वाला जो आपका एक पॉइंट चार है ये इसका है। ओके, मतलब दो हज़ार उन्नीस का है, तो ये वाला आपका आंसर करेक्ट है, C is the correct answer, दो हज़ार उन्नीस। क्लियर, तो यहाँ पर देख सकते हो C is the correct answer. Okay, चलिए, तो आई होप आपको आज के क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, समझ भी आए होंगे। ओके, क्लास समझ आ रही होगी फिर तो जाते जाते वीडियो को लाइक करते जाना, अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है एंड इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखें ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। ओके, तो चले दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा सबको।